हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आप लोगों को पता है जेके बैंक का अभी जो एग्ज़ाम था आप लोगों का बैंकिंग एसोसिएट का, वो ख़त्म हो चुका है। बहुत सारी शिफ्ट थी इसमें, तो बहुत सारे बच्चों का ये मैसेज आ रहा था कि Expected Cut Off पे बात की जाए। तो मैं आप लोगों से आज यहाँ पे डिटेल में बात करूँगा। हम लोग हर एक शिफ्ट के बाद आपको एनालिसिस दे रहे थे, क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, क्या-क्या डिफ़िकल्टी लेवल है। तो जो भी लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। तो हम पूरा डिटेल में बात करेंगे, हर एक चीज़ को कंपेयर करेंगे। जिस लोगों को ये वीडियो पसंद नहीं आएगी, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। यहाँ पे जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है बैंकिंग एग्ज़ाम का, उसी को ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पे आपके साथ सारी चीज़ें डिस्कस करूँगा। और जो हम लोगों ने जेके बैंक पीओ का कट ऑफ देखा है मेंस का, उसको भी ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक अपना, जेके बैंक बैंकिंग एसोसिएट का Expected Cut Off क्या जा सकता है। सबसे पहले तो आप लोगों को जो दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ। ये जो आपकी रिक्रूटमेंट ड्राइव है ये 2018 की है, जिसको 2021 हो चुका है ख़त्म होते होते। तो अब क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे ऐसी थी जिसका हमें ध्यान रखना था या जो जो चीज़ें चेंज हुई हैं या हमने देखी हैं। पहली चीज़ जो आपकी 2021 में वैकेंसीज हैं वो कहीं ना कहीं 2021 में बढ़ी हैं। डिफ़िकल्टी लेवल जो है वो भी आपका 2021 में बढ़ा है। तो यहाँ पे क्या इसका कट ऑफ जो होगा वो आपका 2018 का अगर रिजल्ट आता तो उसके कंपैरिजन में क्या वो कम होगा? तो आंसर है नहीं, कट ऑफ आपका जो होगा वो कहीं ना कहीं इस बार ज़्यादा ही जाएगा। ये मैं क्यों कह रहा हूँ तो अब यहाँ पे हम डिटेल में बात करेंगे। आप लोगों ने बहुत बार बैंकिंग एग्ज़ाम दिए होंगे जिसमें आप लोगों ने आईबीपीएस का एग्ज़ाम दिया होगा, एसबीआई का एग्ज़ाम दिया होगा या आरआरबी का एग्ज़ाम दिया होगा। आप लोगों ने देखा होगा मैक्सिमम जो नंबर ऑफ शिफ्ट होती हैं वो होती हैं 12 या फिर आपकी ज़्यादा से ज़्यादा होती हैं 16 शिफ्ट। जेके बैंक में हमें क्या देखने को मिला है इस बार जो आपकी नंबर ऑफ शिफ्ट है, पिछली बार भी 10 से 12 ही शिफ्ट थी, शायद से 12 से 16 शिफ्ट थी, लेकिन इस बार जो शिफ्ट है वो है आपकी 40। तो क्या ये चीज़ आपका कट ऑफ में कोई डिफरेंस लेके आएगी? तो इसका आंसर है हाँ, बहुत बड़ा डिफरेंस होगा यहाँ पे। आप लोगों ने हर एक वीडियो में मुझे बोलते हुए सुना होगा नॉर्मलाइजेशन के बारे में। बच्चों ने, मैंने आपको हर एक शिफ्ट के बाद बताया कि नॉर्मलाइजेशन होती है, किस तरह से होती है, क्या होती है, उस पर हम यहाँ पे आज थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। अगर आपने ये एग्ज़ाम दिए हैं तो आपको पता है जेके बैंक के कंपैरिजन में आईबीपीएस, एसबीआई, आरआरबी, अगर किसी भी बच्चे ने एग्ज़ाम दिया होगा या आपके फ्रेंड ने एग्ज़ाम दिया होगा, आपने देखा होगा कि आपके 3 से 4 मार्क्स बढ़े हैं, या आपने देखा होगा आपके 5 से 7 मार्क्स बढ़े हैं।
ये आमतौर पर देख, देखने को मिलता है, जिस भी शिफ्ट में डिफिकल्टी लेवल ज़्यादा होता है उनको नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स मिलते हैं। ये चीज़ें हमने भी देखी हैं, आप लोगों ने भी देखी होंगी। तो क्या इस बार जेके बैंक में नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स इतने ही मिलेंगे? तो आंसर है नहीं, आपको जो मार्क्स मिलेंगे वो कहीं ना कहीं इससे ज़्यादा होंगे। रीज़न क्या है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। आप लोगों ने एक एग्ज़ाम का नाम सुना होगा जो है आपका एसएससी। एसएससी का एग्ज़ाम आप लोगों ने अगर देखा है, दिया है, आज से चार से पाँच साल पहले एसएससी में क्या होता था, सेम नंबर ऑफ शिफ्ट होती थी, जिसकी शिफ्ट डिफिकल्ट आती है या इजी आती है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जितने मार्क्स आपके बन रहे हैं उतने ही आपके मार्क्स एक्चुअल में आते थे। तो इस चीज़ को ऑब्जेक्शन उठाते हुए एसएससी में नॉर्मलाइजेशन ऐड की गई। एसएससी में नॉर्मलाइजेशन ऐड होने के बाद हम लोगों ने जो चीज़ें देखी हैं पिछले दो सालों में वो क्या थी, मैं अपनी एग्जांपल आपको देता हूं। मान लीजिए मेरा रॉ स्कोर इसमें बनता है 160, लेकिन नॉर्मलाइजेशन के बाद मेरी शिफ्ट अगर डिफिकल्ट थी बाकी शिफ्ट के कंपैरिजन में, तो मेरा रॉ स्कोर जो है नॉर्मलाइजेशन के बाद 175 बन गया। वैसे ही मैंने बहुत सारे बच्चे देखे हैं जिनका स्कोर 100 से 140 बन गया नॉर्मलाइजेशन के बाद, और 200 में से बच्चों के स्कोर मैंने 212 भी देखे हैं। एसएससी की मैं आपके साथ एक बात कर रहा हूं। तो यही चीज़ आपकी जेके बैंक में भी होगी। ये चीज़ मैं आपको बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूं यहाँ पे, क्योंकि 40 शिफ्ट हैं आपके एग्जाम में। मैंने अभी आपको बताया 40 शिफ्ट अगर आपके एग्जाम में आ रही हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी शिफ्ट बाकियों की शिफ्ट के साथ कंपेयर की जाए। 40 शिफ्ट में आप मान लीजिए 20 शिफ्ट अगर आपकी इजी है, 15 शिफ्ट आपकी मॉडरेट है, तो 5 शिफ्ट हमने ऐसी देखी है जो आपके जेके बैंक पीओ लेवल की भी थी। ये मैं 5 कम बोल रहा हूँ, ज़्यादा ही शिफ्ट थी जो अच्छे लेवल की थी, मॉडरेट वो थी जिसमें कैलकुलेटिव थी, और इजी आप लोगों ने देखी है जिसमें बिल्कुल बेसिक आया है। अब यहाँ पे हमारे साथ क्या चीज़ है जो मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मैं अभी की डेट में हमारे साथ एक लाख लोग जुड़े हैं, जिसमें कम से कम 20 से पच्चीस हज़ार लोगों की तैयारी को मैंने खुद देखा है फ्रॉम 2018। मैं 2018 से उन लोगों को देख रहा हूँ, वो किस तरीके से इम्प्रूव कर रहे हैं, किस तरीके से वो तैयारी कर रहे हैं। अब यहाँ पे दो चीज़ें मेरे को देखने को मिली। कुछ बच्चे ऐसे थे जो मॉक टेस्ट में बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते थे, लेकिन एग्जाम में वो लोग 85 भी क्रॉस नहीं कर पाए। इंक्लूडिंग मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो कि आईबीपीएस क्लर्क क्वालिफाई कर चुके हैं, वो लोग भी 85 तक के अटेम्प्ट को टच नहीं कर पाए। रीज़न क्या है यहाँ पे, एक सेक्शन आप लोगों ने देखी होगी रीजनिंग क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश हर जगह सेम थी, लेकिन एक सेक्शन थी आप लोगों की क्वांट, जिसमें कई सारी शिफ्ट ऐसी थी जिसमें आपको केसलेट डीआई दिखी, रॉन्ग नंबर सीरीज दिखी, और एक साइड आपको दिखा मिसिंग नंबर सीरीज दिखी, क्वाड्रेटिक दिखी, और आपको नॉर्मल जो डीआई होती है वो दिखी।
अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अब मेरी तैयारी, मैं ये मानता हूँ कि मैंने बहुत इसमें मेहनत की है, लेकिन अगर कल को मैं ये एग्ज़ाम देने गया होता और अगर मेरी शिफ्ट में ये चीज़ आती तो आपको मैं बता दूँ मेरे अटैम्प्ट भी शिफ्ट में 22 से 24 के बीच में ही होते। और वहीं अगर ये चीज़ मेरे को आरबीआई के टाइम पे मेरे एग्जाम में आई थी, मैंने इस शिफ्ट में 35 अटैम्प्ट किए थे। तो ये नेचुरल है, अगर आपकी शिफ्ट, हर एक इंसान के पास 20 मिनट का टाइम है, अगर शिफ्ट कैलकुलेटिव आ रही है, आपकी तैयारी जितनी मर्जी ज़्यादा हो, आपको एटलीस्ट एक मिनट या 45 सेकेंड तो क्वेश्चन को देना ही पड़ेगा। फिर आप जितने मर्जी शार्प क्यों ना हो, सिंप्लीफिकेशन भी हमने देखी कई सारी शिफ्ट में बहुत अच्छे लेवल की आई, तो वहां पे कहीं ना कहीं एवरेज स्टूडेंट भी जिसकी तैयारी नॉर्मल है और किसी एक की तैयारी जो बहुत ज़्यादा है, वो भी इनफैक्ट इस शिफ्ट में दूसरे से तीन से चार क्वेश्चन ज़्यादा करके आया है। ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, आप लोग खुद यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। तो ये जो एक अभी मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ क्वांट सेक्शन की, ये क्या रोल प्ले करेगी अब आपके एग्जाम में। अब आपको यहाँ पे मैं पहली चीज़ बताता हूँ, जो आप लोगों का क्वांट सेक्शन है जिसको मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, तो बहुत हद तक यहाँ पे फर्क पड़ेगा। बहुत सारी शिफ्ट बहुत अच्छे लेवल की थी, कैलकुलेटिव थी, बहुत सारी शिफ्ट बेसिक थी, इजी थी। हमने जनवरी फर्स्ट को हमने देखा कुछ शिफ्ट काफ़ी इजी आई, लेकिन लास्ट शिफ्ट के बाद ये ट्रेंड चेंज हुआ। बीच में दोबारा हमने देखा नाइन जनवरी को देखा हमने ये चीज़ होते हुए, सेवनटीन्थ को भी एक शिफ्ट में हमने ये देखा कि कुछ शिफ्ट इजी आई, बहुत इजी आई। तो ये जो आपकी शिफ्ट है चालीस की चालीस, इसको कंपेयर करना बहुत मुश्किल है और इसके दम पे एक कट ऑफ को प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। अब यहाँ पे क्या है, मैं आपको एक जनरलाइज एक आइडिया दूंगा। जिन भी बच्चों की शिफ्ट, अब ये आपके ऊपर है क्योंकि आप लोगों ने एग्जाम दिया है, डिफिकल्ट थी, यानी कि मैंने आपको एग्जाम सिंपल एक्सप्लेन किया जिसमें पजल ज़्यादा थी या जिसमें केसलेट डी आई थी, रॉन्ग नंबर सीरीज थी, डिफिकल्ट थी। आप लोग अगर इस शिफ्ट में 70 टू 75 भी अटेम्प्ट करके आए हैं तो आपका जो स्कोर होगा वो कहीं ना कहीं आपको एटीज़ में दिखेगा नॉर्मलाइजेशन के बाद। और जिन लोगों की शिफ्ट मॉडरेट थी, अगर आप लोग इस शिफ्ट में, इस एग्जाम में 80 तक टच करके आए हैं तो आप लोग इसमें सेफ हैं, या आप मान के चल सकते हैं आपको भी नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पे अब मैं एक जनरल आइडिया आप लोगों को दे रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि डिफिकल्ट वाले 70 के नीचे वाले सब बाहर हैं, ज़रूरी नहीं है। कुछ शिफ्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल की आई हैं। यहाँ पे प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा कि किसको नॉर्मलाइजेशन के कितने मार्क्स मिलते हैं, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इस समय आईबीपीएस ही बता पाएगा आपको, कोई भी यहाँ पे यूट्यूब पे या कोई भी कोचिंग वाला आपको नहीं बता पाएगा। लेकिन सेफ कौन है या जिन लोगों को टेंशन नहीं लेने की ज़रूरत है, मैं आपको बता दूं, जो भी लोग एग्जाम में 80 प्लस करके आए हैं मॉडरेट और इजी शिफ्ट में, आप लोग मान के चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं आप लोग सेफ हैं, आप लोगों को भी नॉर्मलाइजेशन के थोड़े से मार्क्स मिलेंगे। कट ऑफ डेफिनेटली आपका हाई जाएगा। रीजन क्या है, नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स सबको मिलेंगे। नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स अगर सबको मिलेंगे तो कट ऑफ भी आपका कहीं ना कहीं ऊपर जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, जो लोग 60 65 करके आए हैं उन लोगों का क्या, तो मैं अब यहाँ पे एक और आपको बता देता हूँ चीज, जो पिछली बार एग्जाम आप लोगों का हुआ था, यहाँ पे क्या है, वैकेंसीज आपके सामने है। तकरीबन तकरीबन आपको बता दूं जो साढ़े तीन सौ वैकेंसीज आपकी पीओ की हैं, वो लोग आपके वो लोग हैं जो लोग एग्जाम बैंकिंग एसोसिएट में 90 प्लस करके आए हैं, और ये कंफर्म है, इन लोगों ने अगर बैंकिंग एसोसिएट का एग्जाम दिया है तो ये 90 प्लस या 85 प्लस तो ये करके आए ही आए हैं एग्जाम में। अगर ये इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आप किसी को भी पूछ लीजिएगा, अगर ये कल को सिलेक्ट होते हैं तो 85 टू 90 की लेयर में जो बच्चे हैं वो यही लोग होंगे, और साढ़े तीन सौ लोग टॉप के आपका कंपटीशन यहाँ से सीधा सीधा हट गए हैं, डायरेक्टली ये लोग हट चुके हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, जो मेरे साथ काफ़ी सारे लोग हैं जिन लोगों ने पिछली बार एग्ज़ाम दिया था बैंकिंग एसोसिएट का, उन लोगों ने क्या किया था, 90 टू 95 तक अटेम्प्ट किया था पिछली बार। इनफैक्ट कुछ लोग 100 भी करके आए थे, 2018 के एग्ज़ाम की मैं बात कर रहा हूँ। वो लोग already IBPS, PO, clerk, RRB PO, clerk ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुके हैं। तो इसको अगर मैं ज़्यादा नहीं तो बताऊं तो 100 बच्चे यहाँ से भी आपका कंपटीशन इस बार है ही नहीं, इन लोगों ने ये एग्ज़ाम दिया ही नहीं है। तो साढ़े चार सौ लोग, अगर मैं एक आपको राउंड फिगर बताऊं, तकरीबन तकरीबन 500 लोग ऐसे हैं जो टॉप के होंगे, जो आपको दिख रहा है, जो हर जगह जानबूझ के कमेंट कर रहे हैं, दिख रहे हैं 90 प्लस किए हैं हमने, 95 प्लस किए हैं, वो आपका कंपटीशन ही नहीं है। तो घूम फिर के अब यहाँ पे बात क्या आती है, घूम फिर के अब बात ये है कि आप लोग अगर इस एग्जाम में 80 तक भी स्कोर कर लेंगे इंक्लूडिंग नॉर्मलाइजेशन। अब नॉर्मलाइजेशन से आपको 7 मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं, 10 मिलते हैं, 12 मिलते हैं, वो सब चीज़ें साइड पे, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आपकी शिफ्ट पे डिपेंड करेगा, उसके बारे में हम प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग 80 तक अटेम्प्ट करके आ रहे हैं या 80 तक आपको लगता है कि आपके मार्क्स बनेंगे, तो आपकी सिलेक्शन 110% कंफर्म्ड है। बाकी बच्चे जिनके नहीं आ रहे या जिन लोगों को लग रहा है कि उनके अटेम्प्ट सेवेंटीज़ में हुए हैं, 75 है, 70 है, 65 है, देखो नॉर्मलाइजेशन सबके साथ होगी, किसको कितने मार्क्स मिलेंगे वो हमें नहीं पता, लेकिन जो लोग भी 80 को क्रॉस कर जाएंगे वो इसमें सिलेक्टेड है। अब कट ऑफ इसका 75 भी जा सकता है, आप लोगों का 80 भी जा सकता है, 70 भी जा सकता है, वो डिपेंड करेगा अब यहाँ पे किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन होती है, क्या बच्चों को कितने मार्क्स मिलते हैं, क्योंकि एसएससी की तरह अगर नॉर्मलाइजेशन हुई तो आपको मार्क्स बहुत ज़्यादा मिलेंगे।
ऑब्वियस ही बात है, अगर किसी बच्चे के दस मार्क्स भी बढ़ रहे हैं ऑन एवरेज तो आपका कट ऑफ़ सीधा सीधा दस मार्क्स बढ़ जाएगा। अगर यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन उन्होंने इस तरीके से की कि बच्चों के मार्क्स जो ज़्यादा शिफ्ट के हैं, उनको कम करके नॉर्मलाइजेशन करके बाकी शिफ्ट के साथ कंपेयर करने की कोशिश की तो हो सकता है कट ऑफ़ आपका सेवेंटी भी चले जाए। तो ये आप आपके सामने क्लियर पिक्चर तो हम नहीं लेके आ पाएँगे, लेकिन ये एक चीज़ है यहाँ पे जो बच्चे कह रहे थे कि इस पर बात की जाए तो ये मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ। जितना मेरा एक्सपीरियंस है, उसके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ। अब जो होगा, जिस भी तरीके से होगा, हम लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे। दो साल लंबा सफ़र है ये, दो ढाई साल इसको हो चुके हैं। इसी से शुरुआत की थी और इसी की वजह से हम लोग एक लाख लोग आज एक साथ अगर हम बैठ के ये चीज़ देख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा एक टाइम हो चुका है। अब मेरी बस यही है कि इसका रिज़ल्ट आना चाहिए, किसी भी हालत में आना चाहिए, क्योंकि हम भी थक चुके हैं, आप लोग भी थक चुके होंगे। ये जो एक लेयर है जम्मू कश्मीर में 1500 से 2000 लोगों की, इसको अब हटना चाहिए ताकि फ्रेशर्स को भी मौका मिले। और ऑटोमेटिकली जिसकी भी बच्चे की अगर कल को इसमें सिलेक्शन नहीं हुई तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये एक जे एंड के का ट्रेंड है जो हर बार चलता आ रहा है, जब भी जेके बैंक का एग्ज़ाम होता है, उसके बाद दो से ढाई तीन साल तक बाकी बैंकिंग एग्ज़ाम्स में जे एंड के का कट ऑफ़ कम हो जाता है। ये भी मैं आपको बता दूँ, फ्रेशर्स को मौका मिलता है। 2016 में मैं आया था तो तब मैं फ्रेशर था, हम लोगों को मौका मिला। आज हम लोग यहाँ से हट जाएँगे, आप लोगों में से बहुत सारे लोग आएँगे जो कल यहाँ पे अच्छा करेंगे एग्जाम्स में, कट ऑफ़ कम जाएगा तो आप लोगों का फ़ायदा होगा। आप लोग बड़ी पिक्चर को देखें, छोटी पिक्चर को ध्यान में मत रखें। आप लोगों का एग्ज़ाम हो चुका है, अब जो होगा वो देखा जाएगा। जिन भी बच्चों का सिलेक्शन होती है, बहुत बहुत अच्छी बात है आप लोगों के लिए। जिनके लिए नहीं होती है कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ पे हैं, हम चीज़ों को वापस से शुरू करेंगे और अच्छे तरीके से करेंगे और कोशिश करेंगे कि कल को आप लोगों की भी सिलेक्शन हो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care, all the best.